गेन बाज अच्छी ले में लग रहे हैं क्या ये विकेट ले पाएंगे चलिए देखते हैं पूरी तरह से चुग गए बड़िया केन बाजी बल्ले बाज पिछली गेन पर बड़े अनकमफरटबल लगे तकड़ा शौट बल्ले के एकदम बीच से मिकली ये गेन इसके साथ इनके पचास रंग पूरे विश्वाज बरा शौट था ये अच्छी बल्ले बाजी क्या ये इस 50 को एक बड़ी पारी में तब्दिल कर पाएंगे चलो देखते हैं बड़िया शौट और गेन सीधी बाउंडरी लाइन की तरफ जाती हुई फिर रीपले में आप देख सकते हैं कि कितनी आसानी से उस शौट को खेला हुई ने बल्ले बाज को यहाँ जोश में खोशनी गवाना चाहिए करारा प्रहार बल्ले बाज का छे रण के लिए पूरी तरह नियंतरन में थे बल्ले बाज चालाक है बल्ले बाज जानते है फिल्ड का वो हिससा चोटा है और इसका पूरा फाइदा उठाया चे रण ओवर त्रोज अतिरिक रण मिलेंगे बैटिंग टीम को भरा फिल्डिंग थीक से टाइम नहीं कर पाए वहाँ खराब थ्रोज एक्स्ट्रा रंस मिलेंगे बैटिंग टीम को गेंड बाजी में बदलाव तेज गेंड बाज वापस आते हुए तेज गेंड बाजी को खेलना पसंद करता है ये बल्ले बाज आसानी से खेला एक रन के लिए गेंड सीधा स्टाउंस में लगी है बड़ी अत्रो अंती मोवर्स के लिए विकेस को हाथ में रखना बहुत ही इंपोर्टन होगा खराब शॉर्ट सेलेक्शन बिल्कुछ समझ नहीं पाए गेंड को बल्ले बाज जरूर पिछली गेंड के बारे में सोच रहे हूंगे नो बॉल काफी निराश होंगे बोलर अपने आप से यहाँ चलिए देखते हैं कि अब बल्ले बाज इस फ्री हिट को कैश इंग कर पाएंगे तग्रा शॉर्ट बल्ले के एक दम बीच से निकली ये गेंड सुन्दर टाइमिंग के साथ ये शॉर्ट खेला यहाँ बल्ले बाजने अच्छा शॉर्ट बस सिंगल ही मिलेगा अवर्ट्रो इसके शाय जरूरत नहीं थी बोनस रंजोड लीजे बैटिंटीम के खाते में वाह क्या क्लीन बैक स्विंग छे रंड दोनों ही बल्ले बाज अप सेट हो चुके हैं क्रीज पर दोनों ने पिच को अच्छी तरह समझ लिया है इतना असान नहीं है इस शॉट को एग्जेक्यूट करना ग्राउन का सबसे छोटा हिस्सा चुनाई शॉट के लिए चत्तुर बल्ले बाजी और ये गेंद हवा में और ये आउट बहुत ली अच्छा कैच फील्डर के दोरा इस विकेट की तलाश थी ने कैप्टन काफी खुश गेंद बाज से खराब शॉट बल्ले बाज दोरा और फील्डर के लिए आसाँ सा कैच अपनी पारी की शुरुआत में संबल कर खेलना होगा बल्ले बाज को आसानी से खेला एक रन के लिए अच्छा शॉट बस सिंगल ही मिलेगा बड़ी अचार रन गेंद बल्ले से लगते ही उसका परिणाम तैथा विश्वाज बरा शॉट था ये अच्छी बल्ले बाजी बल्ले बाज अच्छे फारम में दिख रहे है सिंगल लेकर बल्ले बाज अच्छा स्ट्राइक रोटेशन कर रहे है बड़ी अपीर लेकिन अंपाय ने दिया नौट आउट और वो अंपाय के डिसिजन से सहमत है कप्तान ने अपने रिसोर्स को बहुत अच्छी तरह से यूज़ किया है बल्ले बाज के फुट वर्क पे सवाल उठाते हुए गेंद बाजी बहुत ही बढ़िया स्पिनर को दूसरे छोड से लाया गया है बल्ले बाज पिछली गेंद पे बड़े अनकमफर्टबल लगे हवा में खेला है ये शोड़ गेंद बाज को अपनी लाइन लेंग में थोड़ा अनुशासन देखाना होगा आसानी से केला एक रन के लिए अच्छा शोड बस सिंगल ही मिलेगा लाज अवाब टाइमिंग बड़िया तरीके से गैप ढूंडा और चौका बटोरा बल्ले बाज को यहाँ जोश में खोशनी गवाना चाहिए उठा के मारा है लंबा शौट खेलने का प्रयास और गेन सीधा फील्डर के हाथों में काफी निरास लग रहे हैं अगली पारी में कोशिश करेंगे कि ऐसी गल्ती फिर ना दोरा आए ऐसे कैचेज मुश्किल होते हैं कभी कभी अच्छी एक्रिसी दिखा रहे हैं गेन बाद अपने स्पेल में और जबर्दस गेन बाद यह इसी बोलिंग को खेलना नामुम्किन तेज गेन बाद को लाए गया है दूसरे छोर से बल्लेबाज जरूर पिछली गेन के बारे में सोच रहे होंगे बढ़िया गेन बिल्कुल कनेक नहीं कर पाएं बल्लेबाज बल्लेबाज जरूर पिछली गेन के बारे में सोच रहे होंगे आसानी से कहला एक रन के लिए वाइड थ्रो खेलाडी द्वारा धीमी गेंथ इस पिच्पेक अच्छा विकल्प होगा अच्छा शॉट बस सिंगल ही मिलेगा ओहो बहतरी थ्रो डिरेक्ट हिट गैप में खेल दिया है क्या दूसरा रंचुरा पाएंगे बढ़िया थ्रो स्टम्स के वेहत करीब पाएंगे आबलाऊ